वाँच्वानी अगवळ अनुभावता प्रज्णाचक्षुव सहीत सव कोईने माटे गुजरात विश्वकोष ट्रस्ट नो नवतर प्रयास श्राव्य सामाईक विश्व विहार मुद्रक प्रकाशक अने तंत्री गुमारपार देशाई संपादन प्रीती शाः श्राव्य संपादन जेवी कवी अने आर्पी सोनी तो रजु करिये छिये गुजरात विश्वकोष ट्रस्ट नू प्रतिमास प्रगठत नू संपर्क पत्र सामाईक विश्व विहार विश्व विहार सप्टेंबर 2021 आपनो देश आजात थोयो ते पहला उग्णी सो चैत्तालिसमा कारेरत थहेली भारतिय बंधारन सभाए नवेंबर ओग्णी सो ओगण पच्चास मां बंधारन ने आखरी ओप आपयो इपहला ए मुद्धो उपस दित्थोयो अतो के कैंद्र अने राज्यो वच्चे सम्वाई संबंद रहेशे के कैंद्र सर्वसत्ता दिश रहेशे त्यारे डॉक्टर बाबासाइब आमबेट करे जणावी अतुके न तो कैंद्र न तो राज्यो सर्वोच्चे छे मात्र बंधारन सर्वोच्चे छे आजे आपणा देशने आजाद थहे सित्तेर वर्ष्ट थाया छे आ दरम्यान संबाई तंत्रनी जोगवाई मा जुधा जुधा विवादो अने जुधी जुधी समस्याओ सर्जाई छे आ समस्याओ शी छे अने केवी रिते तेनू निराकरण थाय ते अंगे विशत चर्चा करे छे प्रविन कर लहरी सांबढ़िये प्रिती शाना स्वर्वा आजनी वाद भारतना संबाई तंत्रनी समस्याओ आठमी ऑगस्ट बेहजार ओगणिसना दिवसे भारतना ग्रू मंत्री श्री अमीद भाई शाये संसदमा काश्मीर अंगे ना बीलो रजुकरीने बंदारणनी कलम 300 सित्तेर हेठर काश्मीर ने अपायल विशेश अधिकारो परत खेंचवानी बलामन करता खरडानू वांचन कर्यू हतु अने तेने संसदे स्विक्रूती आपता आपना बंदारणमा 300 सित्तेर मी कलम रई पन छेला सित्तेर वस सुधी चाली आवेली काश्मीर ने अपायल खास हकनी हंगामी व्यवस्थानो अंत आव्यो ए साथे जम्मू काश्मीर राज्येना बे भाग करी लडाखने विधान सभा विनानो केंद्र सासित प्रदेश जाहेर कर्यो अने बाकीना जम्मू काश्मीरने पन विधान सभा साथेना केंद्र सासित प्रदेश तरीके जाहेर कर्यो संसद मा गुरू मंत्री श्री अमित्भाई शाना आपेला प्रवचन मा एक सूर व्यक्त थयो के केंद्र सरकार राष्ट्र हित मा तेमने मलेली कोईपन सत्तानों उप्योग करता खचकाशे नई 1946 मा कारियर थयेली भारतिय बंधारण सभाए नवेंबर 1915 मा बंधारणने आखरी ओप आप्यो ए पहला थयेली हजारो कल्लाकोनी चर्चामा ए मुद्दो उपस्थित थयो हतो के केंद्र अने राज्जियो वच्चे संबंध संवाई दोरणे रेशे के केंद्र सर्व करता जणाव्यू के ना तो केंद्र के ना तो राज्जियो सर्वोच्चे छे मात्र बंधारण सर्वोच्चे छे बंधारणनी जोगवाई नो अभ्यास कर्या पछी अनेक निश्नात ओए भारतना बंधारणने क्वासी फेडरल अर्थात अर्ध संवाई तंत्र गणाव्य आजे भारत सरकार ने सित्तेर वर्ष पुरा थया छे त्यारे समवाई तंत्रनी जोगवाई मा फरी जुदा जुदा विवादो सामे आव्या छे। सरकार नी रचना बाद राज्योना अधिकारना मुद्दे अनेक माग करवामा आवी हती। समने अल्प दरज्यो आपे छे। आंगे फरियादो पन थवा लागी हती। जोके केंद्र सरकारे स्पष्ट कर्युके दर पांच वर्षे निम्बामा आवता नाना पंचना हेवालने आधारे राज्योने नानानी फालोनी करवामा आवे छे। अत्यार सुधी नाना पंचना तमाम हेवालोनो केंद्र सरकारे कोई फेरफार कर्या वगर स्विकारीने तेनो अमल कर्यो छे। आपणा विशाल देशना जुदा जुदा प्रदेशोमा अ समानता होवा थी जेते राज्योना गरी बने वंचितोनी संख्या नक्की करवी तेवी आंतर मालखा की यसुविधाना प्रश्णो जटील छे। जे राज्य कुद्रती रिते साधन विल्होनु होई तो तेमने मदद करवानी तमाम राज्योनी अने केंद्रोनी फरच छे। आपने ए हकिकतनो स्विकार करवो जुए के नाना एकत्र करवामा बंधार अने करेली जोगवायोने कारणे केंद्रनु पल्लू घणू वजन्दार छे। जोके गुड्स अने सर्विस, जी एस्टी ना अमल बाद वेरानी बाबत मा राष्ट्र कोक्षाय समानता आवी छे। जी एस्टी नी आवकना पचास्टका रकम न्याई टेक्स वसुल करवामा आवे छे, ते राज्योने मड़े छे। केंद्रने प्राप्त थेली तेनी आवकनी फालोणी पन नाणा पंचना हेवालने आधारे करवामा आवे छे। राज्या नितिशास्त्रना समवाई तंत्र नो जे आदर्श सिद्धानतोनो भंग थतो जणाए, तेमा नीचेनी बाबतो अग्रस्थाने छे। एक, राज्यानू अस्तित्व अने सीमाओ, राज्यानी स्थापना, पुनर रचना के विशर्जन करवानी संसत पासे संपूर्ण सत्ता छे। ओग्णे सो चप्पनमा राज्या सिमांकन पंचे आपेला हेवाल मुझब, सोल राज्यानी स्थापना थाई हती। तेनी संख्या हाल अठ्यावी सूपर पहुँची छे। जम्मू काश्मीरने राज्यानो दरज्यो पुनर मर्शे त्यारे तेओनी संख्या ओगंत्रिसनी 2. राज्यानो वईवट संबाली लेवानी कलम 305 हेठळ केंद्र ने सत्ता छे। राज्यानो शाषन बंधारन मुझब 40 शके तेम नथी एवी खात्री थाई तो केंद्र सरकार चूटायली राज्या सरकार ने बर तरफ करी ने राष्ट्रपती शाषन लागू पाड़ी शक 3. भारतिय बंधारन मा विविद विशयोनी फालवनी 3 यादी द्वारा करवामा आवी छे। प्रथम यादी मा केंद्र सरकार ने फालवनी ना विशयोनी सूची छे। 4. भारतना न्याई तंत्रमा राज्य राज्य विच्चे केंद्र विच्चे जो कोई विवाद आकार ले तो तेनु बंधारनी या निराकन करवानी सत्ता भारतनी सुप्रिम कोटने छे। 5. विशयोनी फालवनी मा जेनो उल्लेख नथी। तेवा अनेक विशयो सामे आव्या छे। 6. दाखला तरीके अवकाश विग्णान, अनु पर्मानु शक्ती, विजानु, संवरचना अने साधनो, आ तमाम बाबतो नवीन होई तो तेनो संपूर्ण अधिकार केंद्र ने प्राप्त थाई छे। जडब्थी बदलाता विश्वोमा अनेक नवी बाबतो, आपनी समक्ष आवती जाई छे, अने तेना पर केंद्र सरकार नी हकुमा स्थापित थाई छे। अमेरिकाना संवाई तंत्रमा वधाराना विशयो, राज्याने फालवाया हता, परन्तु त्या पन केंद्र सरकारे केटलाई नवा विशयो उपर अधिकार जमाव्यो छे। छो, केंद्र सरकार द्वारा करेली राज्येपालनी निम्लुक अने बंधार अने तेमने बक्षेल सत्ताव पन खास करीने विधान सभाना विशर्जन अने राज्या सरकार बर तरफनी जोगवाई सामे, अनेक राज्यो मा राज्येपालनी भुमिकावनो आक्रोष व्यक्त सुप्रीम कोर्ट ना चुका दाओए राज्य पालना अधिकारों ने सिमित करवा मार्क दर्षक सिद्धान तो आप्या छे, परन्तु राजकारणी जटिल प्रक्रियामा तेनु पालन थतु न थी. सात, सम्वाई तंत्रनी स्थापना राज्यो सहमती थी करे छे, परन्तु भारतमा खास करीने आपना बंधारण मा देशने यूनियन ओफ इंडिया राज्योना संग तरीके वर्णव्यू छे. संग अने सम्वाई तंत्र, वच्चे जे मोट्टो तफावच्चे ते आपनी बंधारण व्यवस्थामा स्पष्ट रूपे जुई शकाई छे. ओगणी सो नेवू थी 2004, लगभग 24 वर्ष सुधी, मिश्र सरकारों मा प्रादेशिक पक्षोय भाग लिदो, तेना थी पन राज्योनो केंद्र सामेनो विरोध डीलो पड़ो छे. जो के राज्यानी चुटनी समय पस्चिम बंगाल होई के तमिल नाडु, तेलंगणा होई के पंजाब, राज्योनी स्वायत तता बाबत, अनेक प्रकार्नी समस्याओ उभी करवामा आवे छे, ते स्थीती दुख़च्छे. आशा राखे के आर्थिक अने लश्करी महा सत्ता बनवा जही रहेला, आपना देश मा केंद्र अने राज्ये वच्चे, सुमेल भर्यो अने सहयोग भर्यो माहोल बनी रहे. प्रवीन क लेरी ट्रेनना आविशकार ने दोर्सोती वदु वश्ट थाई चुक्या छे. शरू आत्मा ट्रेनना एंजिनने कॉलसा सरगावीने उर्जे आप्पामा आवती. एटलेज ते आग गाडी केवाई. त्यार बाद अनुक्रमे डीजल अने वीज उर्जा थी चालती ट्रेननों आवी. अने हवे ट्रेनने हाईड्रोजन इंधन ती चलावानी योजना छे. पर देशमा तेना सफ़ल परिक्षन थई चुक्या छे. डीजल अने वीज उर्जा ने बदले हाईड्रोजन इंधन अनेक प्रकारे लापदाई छे. आ लाप गया छे अने केवी रिते हाईड्रोजन इंधन मेडवी शकाए, ते अंगे सुन्दर माईती आपे छे चिन्तन भट. सांबढ़िये जसुबाई कवी पासे थी? विज्यान आग गाड़ी नहीं, हवे आवशे जड़ गाड़ी. सोड एप्रील अडार सो त्रेपन ना दिवसे, आपना देश्मा बुरिबंदर स्टेशन एटले के मुंबई ना आजना चत्रपति शिवाजी महराज टर्मिनस थी, थाने वच्चे लोखंड ना पाटा पर पहली पेसेंजर ट्रेन दोडी. तेने त्रण त्रण बाहिय दहन एँजीनों ए दोड़ावी हैती. बाहिय दहन एँजीन एटले बहार थी इंधन दहन, एटले के मित्रों ट्रेन माटे कोल्सा सडगावीने जे इंधन आपफ़ाम आवेते, तेना द्वारा एँजीन ने उर्जा पमा आवे छे, आ उर्जा थी सतत गरम थती पाणी नी वराल थी एँजीन शक्ती मिलवे छे, आने पैडा फरवा लागे छे, लोकोए एँजीन माँ सतत छलकता कोल्सा नी आग जोई, आने ते आग गाडी पन कहवाई, टेकनोलोजीना विकास ना पगले, एँजीन ने उर्जा आपवा माटे विविद विकल्प आपवा लागया, 3 फेबुरुआरी औगणी सोने 25 ना दिवसे, बंबे विटी थी, बंबे विटी एटले विक्टोरिया टर्मीनस, एटले के आजनू, छत्रपती, शिवाजी, महराज टर्मीनस, तो 1925 ना दिवसे मंबे विटी थी कुर्ला वच्चे विजडी थी चालता एंजिन वारी पेसेंजर ट्रेने यात्राक करी हती आ समग्र हिस्सामा पंदर सो वोल्ट दीसी विजप्रवाह उपलब्द कराववामा आव्यो हतो विजडी थी चालती ट्रेन माटे एंजिन शब्द आम विशा अर्थमा लेवो जोईए कारण के विजडी थी चालती ट्रेन माँ खरेखरतो विजडीक मोटर रज पैडा फेरवे छे ज्यारे 1907 माँ ट्रेनने डीजल एंजिन मलिऊं आम इवो कहवा है के लगबग सो वर्ष ना गाळामा ट्रेन अने ट्रेनना एंजिने त्राण प्रकारनी टेकनोलोजी ने आत्म साथ करी पेट्रोल डीजलना उपियोगना गुणदोष नी चर्चा अत्रे अस्थाने छे विश्वना बधाज देशों हवे वैकल्पिक इंधन तरफ नजर दोडाववा लागया छे भारतिय रेलवे मा वराल एंजिन तो लगबग पाटा उपथी उतरी गया छे अश्मिय इंधननी अचत मा सतत थता वधाराने लिधे भारतिय रेलवे डीजल एंजिनने पन निवरुत्त करवानी योजना बनाविली दी छे आ संजोगो मा आजेतो फक्त विज उर्जाथी चालती ट्रेन नो विकलपज नजरे चड़े छे आ माटे जरूरी विजली उत्पन्न करवा माटे ना घणा विकलपो छे छेला केटलाक वर्षो थी विजली उत्पन्न करवा माटे इंधन कोश एटले के अंगरेजी माँ फ्यूल सेल इंधन कोश फ्यूल सेल खुब चर्चा माँ छे त्यानी शोद उगणी सोने उगण चालीस मा युके ना विज्णानी विल्यम रोबर्ट ग्रोवे करी हादी उगणी सोने साइठ सुधी इंधन कोश नो खास कोई उपियोग कर्यो नहीं उगणी सो बासट थी छासट ना समय गाळा दर्मियान अमेरिकानी अंतरिक्ष समस्था नासाए पोताना जेमीनी प्रकल्प माटे इंधन कोश ने कामे लगाई डिया क्रुत्रिम उपग्रह अंतरिक्ष कैप्सील अने प्रोब माटे विजशक्तीनू उथपादन इंधन कोश थी करवा मावियू आसा थे इंधन कोश लोकोनी नजरमा आवी गयो मार्ग परिवहन ना साधनों चिवाके कार बस इंधन कोशे आपेली उर्जाथी तो दोडवा लागया तो पची ट्रेन तेमा थी शा माटे पाचल रहे ओगस्ट 21 ना महिना मा समाचार चमकी गया के भारतीय रेलवे हरियाना मा जिन्द थी सुनीपत स्टेशन वच्चे दोड़ती डेमू ने अडेमू शब्द तमें सांबलों चैने डीजल एलेक्ट्रीक मल्टिपल यूनिट्स एत्ते के डेमू हाइड्रोजन इंधन थी चलाबवानी योजना करी 29 किलोमीटर अंतर ना पाटा पर दोड़ती डेमू मा एंजिन ने डीजल ने बदले हाइड्रोजन थी उर्जापवा मा आवशे आ परिवर्तन थी अवे डेमू नहीं रहे अन्ने ट्रेन ने पाण फेमू एफ एम यू जेवी कोईक बिजी वड़कपण मले कदाच पेट्रोल के डीजल करता वधू जोलन शिल हाइड्रोजन त्रण गणी वधू उर्जा आपे छे ते सव थी वधू कारियक्षम इंदन छे माटेज रोकेट ना क्रायोजेनिक एंजिन मा इंदन तरीके प्रवाही हाइड्रोजन नो उपियोक करवा मा आवे छे आपने सव जानिये छे के पानी ना अनूमा बे पर्मानू हाइड्रोजन और एक पर्मानू अक्सिजन होई छे जया रे वातावरण मा तो हाइड्रोजन वायू नही वत होई छे आम परोक्ष रीती हाइड्रोजन माटे पाणी सवथी मोटो स्त्रोत छे। आ कारण थीज जी आरे हाइड्रोजन इंधन निवात आवे त्यारे पाणी थी चालती ट्रेन पाण कहवामा आवे छे। आ ट्रेन जुना जमाना नी पाणी नी वराण एंजिन थी चालती ट्रेन थी तत दन भीन नचे। ते आग गाडी नू एंजिन अंगारवायो नू पुषकल उत्सर्जन करतु हतु। जरे पाणी थी चालती एट्टे के हाईड्रोजन थी चालती आधूनिक ट्रेन नू एंजिन अंगारवायो नू जरा पण उत्सर्जन करतु न थी। पण आ हाईड्रोजन मेलवो केवी दीते। हमना सुधीतो मिठेन वायो नू उपियोक करी हाईड्रोजन मेलवा मा आवतो हतो। भले पाणी मा बे बाग हाईड्रोजन होई पर तेमा थी इलेक्ट्रोलिसिस द्वारा हाईड्रोजन बहु उच्छा प्रमणमा छुटो पाडवा मा आवतो हतो। अलबत सवर उर्जा थी पाण हाईड्रोजन मेलवानी टेक्नोलोजी अस्तित्वमा आवी छे, जैने सव थी वदू परियावनन रक्षक्त निरीत तरीके मानवामा आवे छे। रोकेट मा हाईड्रोजन सीध धुज इंधन तरीके उपयोगवामा आवे छे, एटके उपयोग मा लिवामा आवे छे। जे रे भुमिगत वाहनों माटे इंधन कोश एटले के फ्यूल सेल द्वारा हाइड्रोजन ना उपियोग थी विजडी पैदा करवामा आवे छे। अन्य विजडी थी वाहनों चाले छे। हाँ, हवे तो भुमिगत वाहनों पन सीधा हाइड्रोजन इंदन थी चाले तेवी टेक्नोलोजी विक्सावामा आवी रही छे। खेर, आपने पाछा पाणी थी चालती ट्रेन नी वात पर आवी जेगी। रेलवे सवती स्वच अने परियावरण रक्षक परिवहननु साधन मानवामा आवे छे। भले अन्य परिवहन साधनोंनी सरखामणी मा रेलवे परियावरणने उच्छो नुक्षान करे। पण तेमा वपराता इंधन मा सतत सुजारो छतो आवेव छे। रेलवे एंजिन माटे कोलसा थी विज उर्जा ना आपने साक्षी रहा छी। विज उर्जानु आधुनिक स्वरूपतो हाइडरोजन थी काम करता इंधन कोष। इंधन कोष मा रासाइनिक प्रक्रिया थी विजडी उत्पन्न थाय छे। जेमा हवामा रहेला अक्सिजन नो पन उप्योग थाय छे। अश्मिय इंधन थी चालता एंजिन मा थी कार्बन डायोकसाइड उपरांत केटलाक झेरी वायुओ उत्सरजित थाय छे। जेरे आ अधनिक एंजिन तो पानी नी वराल अने घनी भवन थायलू स्वच पानी ज उत्सरजित करे छे। हाइडरोजन इंधन कोष थी शक्ती मिलवती विश्वनी पहली पानी थी चालती पैसेंजर ट्रेन नू निर्मान करवानू श्रेव। फ्रांस नी अल्स्टॉम अल्स्टॉम कम्पनी ने फाल जाय छे। रिल्मे क्षित्तरे व्यस्त आ कम्पनी आपना देशना केटलाक शहरोनी मिट्रो ट्रेन माटे पन पुतानू योगदा नापे छे। एक इंधनकोष फक्त एक वल्ट विद्ध्युत्त ज उत्पन्न करे छे। परन्तु घणा इंधनकोषोनू संकलन करी जरूर मुजब वीज वल्टेज मेलवी शकाई छे। ट्रेनना एंजिननी उर्जा, भूक, संतोषवा, सेकलो इंधनकोषोनू संकलन करवामा आवे छे। अल्स्टॉमनी पैसेंजर ट्रेन बेहजार सोड मा जर्मनीना बरलिन शहर मा रिजु करवामा आवी हती। जे बेहजार ने अधार मा जर्मनीना ज पाटा पर दोडवा लागी। त्यार बाद इटाली, फ्रांस, उस्ट्रिया, वगेरे देशोए पन आ टेकनोलोजी मा रसु दाखिवियो। आपने पन नवी टेकनोलोजी अपना वामा पाचल न थी। जोके आपना पाणी थी चालती ट्रेनना प्रकल्पने पाटे चड़ता दशको निकली जाए तिवु बने पन खरू। इंधन कोश ट्रेनने दोडाववा माटे जरूरी विजडी आपे छे। ट्रेनना छापरामा संग्रहेला हाइडरोजन अने हवामा रहेला अक्सिजन न उपियोग करी कोश विजडी उत्पन्न करे छे। आ ट्रेन मां 150 मुसाफरो बैसी ने अने 150 मुसाफरो उभा रही ने मुसाफरी करी शके छे। 140 किलोमीटर प्रतिकल लाक नी जड़पे दोडती आ ट्रेन एक वखत इंधन भर्या पछी 1000 किलोमीटर नू अंतर कापे छे। हाइड्रो फ्लेक्स नामे उडखाती यूके नी हाइड्रो जन थी शक्ती मिलवती ट्रेन जर्मनी नी ट्रेन करता थोड़ी जुदी पड़े छे। तेनी रूपरेखा बर्मिंग हाम यूनिवर्सिटी ना रेलवेशन शोधन अने शिक्षन केंद्रे करी छे। हाइड्रो फ्लेक्स बेहजार ने उगनिसमा पाटा पर दोडती थाई छे। आ ट्रेन मा हाइड्रोजन नी टाकी अने इंधन कोश उपरांत बेटरी पन सामेल करवामा आवी छे। तेमा रहेला इंधन कोश 100 किलोवार्ट सुधी नी विजशक्ती उत्पन्न करे छे। तेमा रहेली बे लिथियम आयन बेटरी विजडीनो संग्रह करे छे। अने आ संग्रहायेली विजडीने जरूर मुझब वापरी शकाई छे। आम बे रीते दोडती बायो मोड विश्वनी आ प्रथम इलेक्टरीक हाइड्रोजन ट्रेन आ रीते बनी। अलबात आ ट्रेन हजी परिख्षण हेठळ छे। त्याने 40 किलोमीटर विनाविगने दोडवानी परिख्षात्राण वख़ सफरता पुरुवक पसार करी छे। केटलिक मरियादाव साथे आ ट्रेन महत्तम एशी किलोमीटर परतिकललाक नी जड़पे दोड़ी शके छे। अहीं एक वात स्पष्ट थाई छे के हाइड्रोजन ट्रेन ए इलेक्टरिक ट्रेन नो आधूनिक अवतार छे। जे विस्तारमा दिवसमा एक बेज ट्रेन दोड़ती होई, त्या रेल मार्गने विजडीना तार्थी सज्ज करवो परवडे नहीं। आ परिश्थितिमा हाइड्रोजन इंधन ट्रेन एक योग्य विकल्प तरीके सामे आवे छे। बविश्यमा सरवांगरी ते हाइड्रोजन ट्रेन अनुकूल थता तेनो व्याप वद्दी जशे, अने गईकालनी पेडी ट्रेनने जेम आग गाडी केती हती, तेम कदा चावती कालनी पेडी ट्रेनने जड गाडी केहवा लागेतो नवाई नहीं। चिंतन बट्ट ते मौवा ना वीर्चन रागव जी गांधी। वीर्चन गांधी है विश्वधर्म परिशद मा वसुदेव कुटूंब कमने आदर्श मानती भारतिय संस्कृती नो परिचय आपयो अने विश्ववंदुत्वं मा विश्वास धरावती भारतनी भावनानी वाद करी। तत्वग्न्यानना परम न्याता एवा वीर्चन गांधीना अनन्य व्यक्तित्व पर प्रकाश पाड़ेशे कुमारपार देशाई। सांभडिये बेला ठाकरना स्वर्मा। प्रतिभा। भुलायेली भारतिय अस्पिता। स्वामी विवेकाननना समकालिन एवा विर्चन रागवजी गांधी जन्म 25 अगस्ट 1864 मौवा अवसान 7 अगस्ट 1901 मुंबई। हैमने 1903 नी विश्व धर्म परिशदमा नवा विश्व कैवाता अमेरिकाने भारतिय संस्कृतिनी प्रभावक ओलक हापी। सौरास्ट ना भावनगर पासेना मौवाना आ युवाने अमेरिकामा योजायली विश्व धर्म परिशदमा एना विश्वयोना व्यापग ज्ञान थी, छटादार वक्तरुत्व कला थी औने सादगी पुल्णा आचार थी सव कोईने प्रभावित करे आता। अधार सो त्राणूनी 25 मी सप्टेम्बरे विश्व धर्म परिशदमा माथे सोनेरी किनार्य वाडी काठ्या वाडी पागडी, लांबो जब्बो, खवे धोली शाल, पगमा देशी आकडियाला जोडा धरावता विर्चन गांधिये, भारतिय जीवन प्रणाली अने तत्व पग्ण्याननों परिचय आपयो, उच्चू भरावदार शरीर, सुद्रड बांधो, तेजस्वी आखो, हस्तो चैरो, अने प्रतिबा संपन, शांत, प्रकृती थी, विश्व धर्म परिशदनी पहली हरोल माँ बैठेला विर्चन गांधि, विवित धर्मों ना धर्मों प अन्तो, पश्चीमनी संस्कृती ए प्राप्त करेली अ प्रतिम सिद्धियो, जगतनी अन्य, पच्छात कैवाती संस्कृती ने दर्शावानों हतो, अने एनो प्रच्चन हेतु, ख्रिस्ती धर्मनु अन्य धर्मना धर्मगुरुओ, अने अग्राणी अनु यायो समक्ष, म इमागान करवानों पन हतो, आनि सामे विर्चंद गांधिये, इंडियाज मैसेज टू अमेरिकानी वाद करी, ए समये, चोच्सोत राणुमा अमेरिकाने शोधनार कॉलंबस नी, चोथी शताब्दीनी पूर्णा हुती मा, अमेरिका आवा भव्य आयोजनों करतु हतो, आ व काशित करवा मा आवियती, आवे समये, जैन दर्शन तता सांख्य, वेदांत, वैशेशिक, मिमान सा जेवा तत्व ग्ण्यानना ग्ण्याता, वीर्चंद रागव जी गांधिये, धर्म प्रतिर्नितियों ने कईू, के अमे तो वैश्विक भाईचारा, युनिवर्सल ब्र अदर हुड मा मानिये छे, अमे धर्मोंनी बिन्नताने जोता ना थी, किन्तु सर्व धर्मोंने समावतो अमारो आदर्श छे, वसुधेव कुटुम्बकम। आपनी राष्ट्र भक्तिने ओनी आँचा आवे, तेवी कोई बाबाच सहन नही करिये। आ परिशद मा पादरी जोर्ज एफ पेंटाकोस्टे, निम्नकक्षानी भाषा प्रयोजीने हिंदु धर्मनी टीका करता आयम कईू, आ धर्ममा वेश्याओने पुजारण बनावामा आवे छे, अने ते पुजारण होय, तोपन वेश्यानू काम करती होय छे। भारत मा आवी 600 जेटली पुजारणों छे, जे वेश्याँ छे। विश्व धर्म परिशदना आ चोदमा दिवसे, एटले के अढ़ार सो त्राणोंनी 25. सप्टेम्बरे आ आक्षेप करवा मा आवे। आ परिशदमा स्वामी विवेकानन, प्रताप चंद्र मजुम्दार, जिवा हिंदु धर्मना प्रतिनिधियों हाजर हता। पन जेन धर्मना प्रतिनिधि वीरचन गांधीने माटे, आ टीका असय बनता। एमने सचोट, तर्कबद, औने वीरोधीने चुप करीदे तेवों प्रतियुत्य राप्यों। एमने कईू, के हिमालाई थी माडीने कैप कैमेरोन सुधी, क्यां एक्के मैला पुजारन नथी, औने खुद ग्रीशना इतियास वित्ता वे एम कईू छे, के कोई हिंदूने असत्य बोलतो जानेयों नथी, औने कोई हिंदूस्त्री, क्यारे अपवित्र होय एव जानेयों नथी। आटलू काया पछी, वीर्चन गांधिये कईू के, हिंदूस्तान जेवी, चारित्र शिल्स्त्रीयों, अने विदाम्र पुरूशों, आजे बीजे क्यां जोवा मडे शे। बड़ी जे अन्याईनी पादरी जोर्ज एफ पेंटाकोस्ट वाद करे शे, ते अन्याई तो ब्रिटन भारत सामे आचरे शे, अने भारतना कापड पर वधू टैक्स ले शे, तो ए अन्याई एमने केम खुच तो नथी। पोताना वक्तव याना अन्तिम भागमा वीर्चन गांधी कहे शे के, जे ओ भारतनी आवी निंदा करे शे, तेमने माटे हुँ अत्यन दिलगीरी अनुभवुश्य। पन मारा माटे सांत्वना रूप बाबा ते शे, के एमने मलती माई थी, छेक त्रीजा के चोथा स्त्रोत माथी मलेली होई शे, जे वास्तविक सत्य करता, वहमो अने मान्यताओ थी खचित होई शे। आ जवाब अंगे ए समये, शिकागो टाइम्स एना 26 मी सप्टेंबर 1830 ना अखबार मा नोधे छे, रेवरंड जोर्ज एफ पेंटाकोस्त नी मलीन इरादावाली टिकानो, जैन धर्मना प्रतिनिधी वीर्चंद गांधी है, तारकीक अने गरीमा पूर्ण प्रत्युत्तर अने आ नौन साथे ए दिवसना अखबार मा वीर्चंद गांधीनु प्रवचन अक्षर शह प्रगट करवा मा आव्यू अमेरिकाना सामाइक एडिटर्स ब्यूरोए भारत ना आ प्रवचन कार वीशे लखेली लाम बी डौन्द नो एक संग्षिप्त भाग आ प्रमाने छे जियारे तक मले त्यारे भारत ना आ वत्नीने सांबलवानी एक तक पन गुमावी जोईये नही अन्य कोई जगाए जवाने बदले एम नी पासे सांजे जशो तो वधू ग्णान अने सत्य लाध शे भारत अने अनी प्रजाविशे प्रवर्त ता अयोग्य अने बूल बरेला ख्यालो तेओ सुधारी शक्षे एमनु प्रवचन पुर्णा थाया बाद प्रेक्षक वर्गमाँ थी कोई पन व्यक्ती प्रश्न पूच्छे तो तेओ तेनो योग्य प्रत्युतर आपशे सत्य अने पवित्र तानो उपदेश आपती आवी उम्दा अने महान व्यक्ती ए प्रमाणे वर्ते शे एनी प्रशंशा माटे पूर्ता शब्दो नधी श्री विर्चन गांधी ए आपणा देशमा, क्लब, विद्वानो ना विद्यामंडल, साहिती अने चर्ज, सोसाइटी, थियोसोफिकल शाखाओ अने आध्यात्मिक परिशत समक्ष प्रवच्चनो आप्या छे पौर्वात्य योग विद्या अंगे एमने वर्गोपन चलाव्या छे तेमनु दरेक जग्या ए उष्मा भर्यू स्वागत करवामा आवे छे अने खोबाज प्रशंशा करवामा आवे छे आम विर्चन गांधिये भार्तिय संस्क्रूतीनु आत्मतेज दाखवियूं एक योगानु योग ए छे के अधार सो त्राणूना सप्टेम्बर मा योजा आयली विश्वधर्मा परिशदनी शत्तापदेनी उजवनी रुपे ओग्णी सो त्राणूमा शिकागोमा विश्वधर्मा परिशद योजाई यती अने त्यारे एमा भाग लेती वखते आ लेखना लेखा के विश्वधर्मा परिशदमा वीर्चन गांधि विशे प्रवचे नापिवतो ए जमानामा भारत ने कोब्रा, वाग औने राजाओनों देश मानवामा आउतो हतो अने भारतिय समाजने जंगली औने नारी प्रतिय अत्याचारी मानवामा आउतो हतो ए समये विर्चंद रागव जी गांधिये अमेरिकामा योग विशे प्रवचनों आपे हाता आमा एमने श्वास्तनों विग्न्यान, हिपनोटिजम, गूड विद्या औने भारतिय योगनी व्यात करी हती तैमाज एना जुदा-जुदा पासाओ विशे चर्चा करी हती एमने योगना वर्गो लिधा आता एका ग्रता विशे अमेरिकामा आठ भाशनों आपे आता अमेरिकामा स्मूती शक्ती विशे भाशनों आपे आ अने एना उदहारन मा एमने कलिकाल सर्वगने हैमचंद्राचार्य, श्रिमद राजचंद्र, पंडित गटुलाल जीना उदहारनों आपी ने भारतियों नी स्मूती शक्ती नी वाद करी ओमना प्रतिकनी चर्चा करियाती औने आभाम अंडर्ण विशे महाईती आपियाती है ए सम्मैनी एमनी योगीक क्रिया दर्शावती एमनी तस्वीर प्राप्त थाई शे विर्चंद गांधी शाकाहरमा तो पुरुणा आस्था धरावता आता चौद भाषाना जानकार अने सुन्दर चित्रकार विर्चंद गांधी जैन परमपरा प्रमाणे आहार ग्रहन करता आता विश्व धर्मपरिशत मा भाग लेवा माटे भारत थी एमनी स्टीमर मा सफर करवानी आती आसाम नामनी स्टीमर मां अमेरिका गयेला विर्चन्द गांधी है स्टीमर ना कैप्टन पासे थी पोताना जैन भोजन माटे खास परवान की मेडवी आती अने मववाना विख्यात जादुगर एवा ब्राम्मन नथुराम मंचा रामने रसोया तरीके पोतानी साथे लिधा हाता स्वयम स्वामी विवेका नंदे एकाच थड़े आश्चर प्रगट कर्यु हतु के एमना मित्र विर्चंद गांधी विदेशनी आटली कड़कडती ठंडी मा कई रिते शागभाजी पर जीवी शके छे आ विर्चंद गांधी अमेरिकाना श्रोता जनों समक्ष द सायंस ओफ इटिंग नामे महत्वनू प्रवचन आपे छे एमा मांसाहार नी विरुद्मा दलीलो करी ने शाकाहार नो मैमा बतावे छे अमेरिकानी धर्ती पर पग मुकनार कदाज पहला शाकाहारी विर्चंद गांधी अशे एमने कईू मात्र कैलिफोर्निया राज्य माधी अखा अमेरिकाने पूर्तु अनाज मडी शके तैम छे एनने कोई ये मांसाहार करवानी जरूर न थी विर्चंद गांधी नी ए समयनी दलीलो पन आश्चेर प्रेरक लागे छे एमने सूर्यास्त पहला भोजन करवानी अने जमता पूर्वे हाथ दोवानी भारतिय पद्धती नी वैग्नानीक ता बत्तावी आजे युनोए विश्वना देशो माटे भोजन पूर्वे हाथ दोवा अंगे खास आगर राख्यों छे आ संदर्मा तेओ कहे छे मानस ए मुणभूत रिते वानसाहरी प्राणी न थी एनिमल फूर्ड थी मानस मा एनिमल नेचर जागे छे अने एना थी अनेक प्रकार ना रोगो थाई छे कैंसर जेवा रोगो मा पन आ खोराक कारण भूत छे अने वड़ी मानसाहरी खोराक, खोराक साथे उत्ते जिनात्मक पीनू मागे छे कोई ये पूछिऊ के मारे भुख्यारीने मरी जोओ के पची मानसाहरोगू वीर्चंद गांधी कहे छे के तो भुख्यारीने मर्वू बैतर छे मुंबई शहर मा एक खोली मा बैरिस्टर मोहंदास करमचंद गांधी औने वीर्चंद रागव जी गांधी साथे रया आता रविशंकर नामनों रसोयो येमनों बोजन बनावतो हतो ए समये बैरिस्टर एमके गांधी ने ब्रीफ मलती नोती त्यारे वीर्चंद गांधी एमने सांत्वना आपता कईू हतो के फिरोश्य मैत्ता अने बदरूत दिन तयब जी जेवा सक्वल वक्किलोंने पण वक्किलात मा स्थीर थवा माटे घणों लांबो समय लागयो हतो इटले तमने वक्किलात ना व्यवसाय मा स्थीर थथा त्रान्थी पांच वरश लागी शके महंदास गांधी औने वीर्चंद गांधी बनने खोराक अंगे अखतराओ करता हता अनि वीर्चंद रागव जी गांधी ना अफसान पछी महात्मा गांधी जी एमना पुत्र ने मड़या त्यारा एमने गांधी जी ए पूछियो पन खरू कि तमे तमारा पिता ना खोराक ना प्रयोगो चालू राख्या चे वीर्चन्द गांधिये एक प्रवचन मां अमेरिकों ने कईू के भारत मां ब्रिटिश राज्ये आवियू ते पहला चानो प्रचार भारत मां नोतो भारत मां सौथी मोट्टू पीनू तो पाणी छे ते हमने आश्चेर प्रगट करता कईू के जर्मान लोकोंने पीवा मांटे पाणी पुर्तू नथी मांटे बीयर पीवे छे अने भारत मां कोई बीयर ने अडे तो स्नान करे छे भारत नी भोजन पद्धती वैग्णा निक छे वीर्चन गांधिये इंडियास मैसेज टू अमेरिका मां भारत नी विश्वबंधुत्वनी भावनाने याद करी जगतना देशों साते शांती अने सह अस्तित्वती रैवानी भारत नी भविशनी भावना दर्शावी अमेरिका मां भारत ना उत्तम तत्वनी प्रगट करी ने रदैस पर्शी भाषा मां नवी जाग्रूती फैलावी अमेरिका अने लंडन मां 650 जेटला व्यक्तव्यों आप्या एमने कईूके तमारी त्यां देश भक्त जोर्ज वाशिंग्टन अने मांनावता वादी अब्रहान लिक्कन थाया तो अमारे त्यां पन समराट अशोक अने राजा विक्रम थाया छे भारतनी महत्ता प्रगट करीने एमने कईूके जो भारतनी संस्कृती खरीदी शकाय तैम होत तो इंग्लेंडे ते देश माधी खरीदी लिदी होत पड़े बनी शके तैम न थी एमने एक सबा मा कईूके आजे अमें महरानी विक्टोरियाना प्रजाजन छिए जो अमारी पुतानी सरकार होत तो अमें विश्वना बद्धा राष्ट्रो साथे शान्ती मैं संबंधी गाठ बांती होत अमें कोई ना अधिकार पर तराप मारवा इजता न थी समग्र मानव जात्ती एकताने जंखिये शे अने पची संस्कृत श्लोक ने टाकी ने कहे छे के मारा देशना लोको तो समग्र विश्वने एक कुटुम मात्र माने छे वीर्चन गाहंदी साथे स्वामी विवेकानन दता स्वामी विवेकानननु कार्य मशाल जियू बनी रयो एमना स्वामी अवेदानन आधी शिष्य मंडळे तता एज समय स्थपाएली रामकृष्ण सोसाइटी ए एमनी भावनाओनी मशाल जलती राखे जे रे वीर्चन गाहंदीनु कार्य जैन समादनी संकुचित्ता अने रुडी ग्रस्तताने कारणे मात्र दुपसडीनी जैम सुवास फैलावीने विलीन थे गयू पण आजे जयारे भारतनु स्वाविमान, योगप्रणाली, आत्मानु विग्ण्यान, शाकाहार, अहिंसा अने दर्शनोनी प्रतिष्ठानी वाद थाई शे, त्यारे भारतिय संस्कुचितीनी महेक फैलावनार, आ गुजराती वीर्चन गाहंदीनी वाद कर्यावीना, क्या थी रही शकाहे कुमारपार देशाई ताजे तर्मा संपन थहेल, टोक्यो ओलंपिक्स 2020 मा भारती अत्यार सुधीनों श्रेष्ठ देखाव करीने, साथ मैडल हस्तगत कर्या टोक्यो ओलंपिक्स मा भारतीय मैला होकी टीम भले मैडल ना मेलवी शकी, पन चोथूस्तान प्राप्त करीने, तैने इतियास सर्ज्यों आश्चरे जन्मावे तिवी वादतो एछे, के महिला होकी टीमनी मोटा भागनी खेलाडियो, अत्यांत आकरो एवो आर्थिक सामाजिक संगर्ष वेठीने, आस थाने पहुची छे पची दे कैप्टन रानी रामपाल होई, हरियाणानी नेहा गोयल होई, के उत्तर प्रदेश नी वन्ना कटारिया भार्थिय महिला होकी टीमनी आखेलाडियोना संगर्ष अने सिद्धियोनी प्रेणा सबर वात आलेखेशे, अमला परिख, जनेस्वर आप्योशे, मोडन भट्टे विश्वा विहार सामबरता सर्वेश्वोधा मित्रोंने मोडन भट्टना प्यार बरा नमस्कार अजय मित्रों आपड़े अमला परिख नी कलमे लखाएल दिलनी दगश हाई, तो अपत्तियो अगड़ी जाए ए लेखा अपड़े सामड़ी आजे खेल कुद संदर्वा मां दिलनी दगश हाई, तो अपत्तियो अगड़ी जाए टोक्यो ओलिम्पिक्स बेजर विश्वा मां भारतिय मैला ओके टीम चौथा स्थाने रही कांश्यत चंदरकनी स्परदा मां ब्रिटन सामें चार त्रण थी, तेनों परा जाई थे पर अलिम्पिक्स जेवा रमत अच्च्वा मां चौथा साने पांचवो ते पन एक सिद्धी गणाई रानी रामपालनी आगेवानी एठवडनी भारतिय मैला ओकी टीमें लडायक रमत रमीने विश्वनी नजर मां एक सक्षम ओकी टीम तरीके पोतनों नाम अंकित करी दिदू चे ये वारतिय मैला ओकी टीमना सब्व्योपर नजर करिये तो मोटा भागनी खेलाडियो साव सामन्य कुट्टुम्ब माती आवे चे द्रड मनोबल रमत प्रत्यनों लगाव अथाक परिश्रम और अविरत संगर्ष द्वारा ज़ ते वैस्विक स्तर सुधी पहुची चे टीमनी कप्तान रानी रामपाल एह हरियाणाना श्राहबाद गामना वतनी चे येना पीता लारी चलावे चे और माता घर काम करे चे खावाना पन सांसा हता घर नी नजी कावेला होकी ना मेदान पासे बेसी रही निते होकी नी रमत निहाल थी ये समय येने मनोमन होकी रम्मानों निश्चाही करियो कोई फैंकी दीदली तूटेली होकी स्टीक थी सलवार कमी स्फेरी ने ते रम्मा लागी आजे आतेना द्रड संकलपतियने सूझ बूझ थी ते वारतिय होकी टीमनी कप्तान बनी चे जारखंडनी निकी प्रदान नकसलवादियो नूँ वर्चस्वा धरावता विस्तार माती ते आवे चे तेने येने तेनी बेहने होके स्टीक खरिदवा मजुर तरीके काम करी होतु निकी तो जारे राची नी अकादेमी मा तालिम लेवाद दाखल थाई त्यारे तेने होकी ना बूट अने स्टीक मणे आदा मिजरोमनी स्रिया मीने अंग्रेजी के हिंदी बेमा थी एक भाषा आवरती नती तेथी सांकेतिक भाषा मा वादचीत करती हती अने आवी विपरित परिस्थिते मा पन होकी नी रमत मा ते मौकरानी खेलाणी बनी चे ओडिसानी दीप ग्रेश एकका होकी रमत परिवार नी सब्य छे तेनो भाई दिनेश अने तेना काका पूरुष ओकी टीम ना सब्यो रही चुक्या छे परिवार ना प्रोत्साहनने रमत प्रत्यना ये लगाव थी तेने होकी रमत परिवार नुशरू करिव परंतु येने आसपासना समाजना सामाजिक तिरस्कार ने पन सहन करवो पिल्यो भरियानानी उद्धीता दुहानने हेंडबोल नी रमत पसंदती परंतु शाडामा हेंडबोल कौच जदा रेवाथी माताना सुचन थे होकी रमत मानुशरू करिव और नौनित कौर रियो ओलिम्पिक्स पन महीला होकी टीम नी सब्ब्य रही चुकी छे गुरीना येवा वुलामना नाम थी जानीती अमरुत सर्नी गुरुजित कौर ने कबडेनी रमत माँ प्रविन बनुवतु परंतु अस्टेल नजी गावेला ए होकी ना मेदन मा खेलाडी वने रमता जोई ने तेने होकी टा मनुशरू करिव और ने त्यार बाद कदी पाचु वड़े ने तेमने जोई उन थे भरियाणानी नवजोद कौर ना पीता मिकेनिक छे पोतोनु एक संतान्तो कोई प्रकानी रमत मा आगल वदे तेम विचारी तेमने नवजोद ने संजई गांधी नेशनल पार्क शाड़ामा तालिम लेवा मुकी रमत ना सुंदर प्रदर्शनने कारणे ते 2014 अने 2018 एस्षियन रमत वत्सव रियो अलिम्पेक्स अने वर्ल्ड कंपनी टीमनी सब्ब्यराई चुकी छे हरियाणानी नेहा गोयल माटे होके नी इरमत एक गरना तंग वातावर्ण माती एक छुटकारा साथे बेवकत नो बोजन पूरु पाड़नारो मार्ग हतो इनना दारोडिया पिताएनी माताने मारता अने वारंबार जगड़ता माता साथे ते 5 रुपिया कमावा साइकल नी फेक्टरी मा काम करदी अडार वर्ष्णी वहिया ते राष्ट्रीय ओके टीम ना स्थान पामी अने टॉकियो ओलिम्पिक्स मा भाग लेनारी टीम नी सभ्यपन बनी हरियाणाना दरजीनी दिकरी निशा वार्सी ए ओकी नी रमत एटला माटे पसंद करी ये वरिष्ट सभ्यवनी एक चे ये रियो ओलिम्पिक्स मा टीम नी कप्तान पन रही चुकी चे नकसल वादियाँनू वर्चस्व धरावता विस्तार माती आवती जार्खंड नी सलीमा टेरेने टेटेने ओके नी रमत प्रत्य एटलोग प्रहम अतो के साधा मेदान मा थी पत्राद दूर करी अने काम चलाओ गोल पोस्ट उभो करी ने रमत रमत रमती के तरमा काम करी पहिसा बचावी तेने होकी स्टीक खरी दियती अने उतरप्रदेश नी वंदना कटारिया भारती ओकी टीम मा एक गोलनी ओलिम्पिक्स हेट्रिक नोंदावनारी एक मात्रों ने मात्रों सब्या चे सामाजिक मेहना टोना नी ए अउगणना करी ने तेना स्वर्गस्त पिताय तेने होकी रमवा प्रोतसाहित करिया थी अने आजय वंदना ये भारतिय होकी टीम नी मानीती सभ्य पणचे रियाणा नी मानीका मलीक ना पिता तकदिर सिंग मलीक ने कुस्ती पसंद दी पन्तु बिजनेस एडिनिस्ट्रेशन नी ए डिगरी दरावना मानों ने होकी रम्मो उतो ते आजय भारतिय होकी टीम नी आदार स्तंब ये टाके बैकबॉन ए गणाईचे इसार रियाणा नी ओग्णिश्वर्ष्ण ने सरमीला देवी ने होकी वॉलीबॉल फुटबॉल बदे जर्मत पसंद दती परंतो तेना दादा जे राष्ट्रिय कक्षा नी ओकी खेलडी एता तेमनी प्रेडणा थी ओकी नी रमत पर पसंद गिनो कलश जोड़ियो भारतिय ओकी टीम नी गोल किपर सवीता पुनियाने ए हरियाना खुल किपर नो तो बन्वो मेज माटे गर्मीना समय भारेखम साधोनो लईने बसमा सफर करवी खुब कपरी हैती परंतो दादाना प्रोच्साहानने पीताना साधनो पाचलना खर्चाळ रोकाणने कारणे ते रमत प्रत्य गंभिर बनी औने आजे ते टीमनी वाइस केप्टन चे आम भारतिया होकेटीम भारतिया नारी शक्तिनो एक जोलंद उदाहरन चे अने तेमनों मार्गदर्शन अने युवा उबरता खेलाडियो माटे एक प्रेणा दाई चे अमला परिक विदेशना प्रवास दरम्यान जो त्यां सदियो थी वस्ता भारतिया मोलना लोको मली जायतो मोरेश्यसना प्रवास दरम्यान लेखी का भारती राणे साथे आवुज बन्यू हिंद महासागरमा आवेल मोरेश्यस साथे भारतने वर्षो जुनो नातो रयो छे भारतिय मुल्णा हज्जारों लोको सदियों पूर्वे अहीं काम अर्थे आवीने वस्या अने आ रम्णिय टापू पर तेमने कायम नुस्थान बनावियू इटलेज भारतिय संस्कृतीनु अहीं सारुवे उवर्चस वचे आवाज किटलाक मुल भारतिय पण हवे मौरेश्यन एवा लोकोए अथिती देवो भावनी भारतिय भावनाने सद्यों परियंत्ती केवी रिते जाडवी राखी छे तेनी भाव सबर वात करे छे भारति राणे सांबढ़िये प्रीति शाहना स्वर्मा प्रवास मेरा नाम सबीता है मोरेश्यस्वा अमारो मुकाम तैना सुन्दर तम पुर्व किनारा पर स्थित एक नानकडु गामडु नामे ग्रांड रिवर साउथ एस्ट नी एक नानकडी होटल मा हतो दर्याने अडेईने बांधेलिया होटल ना प्रांगण मा थी बार निकताज एक हिंदु मंदीर देखातु जराक आगल शेरिडीना खेतरो वच्चे थी पसार थता गामडा तरफ चालिये तो नानकडा कम्युनिटी सेंटर नी जालियो थी सुरक्षित प्लेग्राउंड मा चोक्रा वॉलीबोल रमता देखाता अने वडिलो लाइब्रेरी मा वाजता अथ्वा पासेना खंड मा टीवी जोता देखाता सेंटर नी आसपास थोड़े थोड़े अंतरे बंधायेला नानी नानी बंगलियो जिवा मकानो मा थी गणा खराना आंग्णा मा एक ओटलो हतो जेना उपर नानी देरी मा अथ्वा खुल्ला मा हनुमान जिनी मूर्ती मुकेली देखाती अने तेनी बाजुमा खोसेली उच्ची लाकडी पर लाल सफेज धजा फरक्ती रहती वड़ी आवा दरेक मकानने आंग्णे एक-एक तुलसी क्यारो पन जुवा मलतो गामनानू पन स्वच्च हतु लोको जराक शामळा अने साधा हता पन बधे ये शान्ती हती क्या आई कच्रो नहीं ने घोंगाटनू नामो निशान नहीं अमे भारतिय जिवा देखाता अने गुजराती डब्ती साडी पेलेला एक बेन साथे हिंदी मा वाद करवा प्रहत्न कर्यो त्यारे खबर पड़ी के एमने हिंदी आवडती नोती ते वो फ्रेंच अथ्वा क् संस्क्रोती प्रत्यनू विसमैं वद्धूतू जतु हतू ए श्थरना एक अठवाड़ेना रेणाक तर्म्यान एटलू तो सम्जायू हतू के भारतिय मोलनी प्रजानू अने भारतिय संस्क्रूतीनू त्या सारू एउँ वर्चस्व हतू एम पन जानवा मल्यू हतू के इटलो वध्यों हतो के गणा गोराओ धिमे धिमे ये देश छोड़ी रया हता। ते तेमनो सहियारो वार्सो हतो। परतावा लागयो। सहलाणी ओ एक पची एक किनारानी जाडी तरफ पाछा फरवा लागया। किनारा पर एक नानु एव वन उगाडेलू हतो। थोड़ाक लोको कुंडाले वड़ीने जमबा बेठा। तो केटलाक टुवाल पाथीने छाइडामा आराम फरमावा लागया। बाळको दोडा दोडी करी रमबा लागया। बेचार सुरज घेला युगलो सुर्यस्नान करता रेतीमा पड़या हता। तेमने बाद करता सरवाले आखो मेळो फरी आ छाइडामा जाम्यो। वरुक्षने अडेलीने बेठा बेठा पवनने हालर्डे घडिक मिचायली मारी आंक। खंजरीने ताले गवाता कोई लोग गितना शोर थी खुली गई। जराक जोकू आवियू तेमा नवांगत्तुकोनू आ आखे आखो टोडू क्या थी आवी चड़ियू हशे। साथ आठ वर्षना बालको थी मांडी ने साथ सित्तेर ना व्रुद्धो सुधी ना सव गोल कुंड़ामा उभारे मस्ती थी गीत गाई रहाता। वच्चे एक खोखा पर मुकेली केक जोईने समझायू के कोईकनी वर्षगाट उजवाई रहाती। संगीत नी भाषा समझाती नोती पड़ेना स्वर्ताल खोश मिजाज अने कर्ण मंजूल हता। संगीत नो जादू एक तरफ मने ए मंड़ी तरफ खेंचतो हतो अने बीजी तरफ अजान यानी बर्टडे पार्टी मां बन बोल्या मेमान केम करीने थवू। एवो सब्यतानो ख्याल बंधन बनीने रोकी रहो हतो। आखरे एक मनुष्यनी बीजा मनुष्योने मलवानी इने जानवानी रदय एच्छानो विजय थोयो। अमारी टोड़ीना सव मेत्रो कुंड़ा थी सहज दूर उभारे संगितने ताले तालियो पाडवाला गया। टोड़ाना केटलाक लोकोनुँ ध्यान खेंचायो। एटले एमानी एक यूती अमने साथे जोड़ावा निमंत्रवा। अमारी पासे आवीने हाथ खेंचीने टोड़ानी वच्चे लई गई। अमारा जोड़ावा थी ए लोकोनु उत्सा वद्यो। तेवो वद्धू जोर थी गावा लागया। ए साबड़ी आसपासना केटला गोरा परियटको पन आकरशाया। अन्ने तेवो पन जोड़ाया। इलो सर्फनी बपोर्नो तड़को जाने मोरेशियन लोक संगितमा तरबोर थाई गयो। शु नाम तमारू। मने टोड़ामा खेंची लावनार यूतीने में अंग्रेजीमा पूछू। मेरा नाम सबीता है। जराक अटकी अटकी ने बोलाती हिंदीमा जवाब आवयो। आप इंडियन हो। मैं आश्चर्य थी पूछू। नई, हम मोरेशियन है। हमारा दादा या तो उसका भी बाप इंडिया से यहाँ आया था। सुत्राव गेर वालू मिडी फ्रोक पेरेली, क्रुष काय, श्याम वर्णी, सबीताय जवाब आप्यो। एना चेहरा पर भारतिय अने आफ्रिकन लोकोना नाक नक्षानू अजब मिश्रण हतु। जराक कदरूपा कई शकाई तेवाएना स्वजनो हस्मुखा आने मिलन सार हता। मने खबर हती अई भारतिय मुळना लोको छे। जेमने स्कूलों मा हिंदी एक विशई तरीके शीखवाई छे। एमना मंदिरों मा संस्कूलों स्लोको बोलाईच। रेडियो पर हिंदी मा समाचार ने भोजपूरी कारेक्रमों आवे छे। भोजपूरी गीतो तो टेकसी मा फरता सांब्या हता। पन क्रियोल भासी समाजने नजिक थी जोई शक्वाणी आतक अणधारी हती। सबीता साथे मिनिटों मा पाक्की दोस्ती थेगे। इतो कहे, चालो मारे घरे, सांजनू बोजन साथे लेशू। एम करो ने, होटल छोडीने अमारे घेरज रेवा चालो। पेंगेस तरीके नहीं, अमारा स्वजन तरीके मेमान बनो। वली कहे, अमारू घर नानू छे, पन तमारी बद्धी सगवळ साच्विश। आपने 101 वतन नाचिये। अती थी देवो भवमा माननारा खरूने। सबी तानी लागणी जोईनू आश्चिर्य चकित थेगे। भार्तिय ता, भार्तिय आति थ्य बदू शुलोई मा वेतु हशे। विचारो पन आनुवन्शिक हई शके। सदी ओथी तदन बिन्न भुमी पर बे बिन्न समाज मा उछरेली। एक मुलनी व्यक्तियोंना विचारों मा केटलू साम्य हतु। एवु कईू परिबढ हशे जे मानव शरीर मा स्वभावने ने संसकारोंने पेड़ी दर पेड़ी सीचतु हशे। जराक क्यांक मलिये, ने मित्र बनी जहिए। सहजज कोईने आपने घरे जमवा, मलवा, के रेवा बोलावी शक्ये। जराक वारमा पोताना विशे गणु बदु कही शक्ये। आपने माटे बदु साव स्वाभाविक, पन विदेशियो माटे ए बदु केटलू दुशकर होई छे। युरोप अमेरिका मा तो असंभवज जारे आ भारतिय मोरनी मोरेश्य सबीता के वो आग्र करी रही हती। गीतों पूरा थया, एटले सबीता ये एना स्वजनों साथे ओर्खान करावी। नंद पात्र बावत ए हती के आखा समुदाईने भारत प्रत्य अने भारतिय लोको प्रत्य, अजब आकर्शन अने स्नेभा हतो। क्रियोल सिवाई बिजी कोई भाषा न आवडती होई, एवी एक बे माजियो आवीने वाल करी गई, अने आखो थी अमी वर्सावी गई। एमना जवानो समय थोयो, त्यारे ए लोको आवजो, आवजो, केता थाकता नोता, सव देखाता बन थया, त्या सुधी अनेक हाथ फर्फरता रया। भारति राणे। आजे चारे बाजू सोशेल मीडिया छवाई गईू छे। फेस्बूक, इंस्टाग्राम, ट्वीटर जेवा सोशेल मीडिया ना युजर्स नी संख्या अबजो माँ छे। आ सोशेल मीडिया पर ब्यूटी फिल्टर नो सहारो लईने पाडेली तस्वीरो मुकुआनो क्रेज युवा पेडीमा वत्तो जाई छे। ब्यूटी फिल्टर थी पाडेली तस्वीरो तमने वदू सुन्दर देखाडे छे। कारण के तेना थी चेरा परना दाग दब्बा आख नीचेना काला कुंडाला बधूज दूर करी शकाई शे। परन्तु आ शुन लोको साथे तेमे तमरी जात साथे करेली छेत्राम्णी नथी। आवी छेत्राम्णी लांबा गाले युवा मानस पर केवी नकारात्मक असरो उपज्यावे शे ते सामे आंगली चिन्दे शे हर्ष मेस्वानिया। सांबडिये बेला ठाकरना स्वर्मा। वर्तमान ब्यूटी फिल्टर मूबाईल करे मेकप। सोशेल मीडिया नी आबासी दुनिया ने ब्यूटी फिल्टर नी मदथी पाडेली तस्वीरो थी आंजी शकाई शे। परन्तु एज ब्यूटी फिल्टर आपनी जाज साथे छेतर पिंडी करे शे। पहली नजरे चिन्ता जनक लागतु आवाक्य अवे संशोदन आधारित हकिकत बनी गयुशे। आ हकिकत विशे विचारिये। सोशेल मीडिया प्लाइटफों मा दर्रोज किटला फोटोग्राफ पोस्ट हता आशे। सोथी विशार प्लाइटफों फेस्बुक थी वाद शरू करिये। फेस्बुक ना दर महिने 2.9 अबबज जिटला एक्टिव युजर्स छे। फेस्बुक मा रोज 30 करोड फोटोग्राफ पोस्ट थाई छे। सरेराश एक मिनिट मा त्रोंड लाख स्टेटस अपडेट थाई शे। एमा थी सित्ते टका फोटोग्राफ होई शे। फेस्बुक नी कंपनी इंस्टाग्राम मा दर मिनिटे 46-44,000 फोटा शेर थाई शे। ट्वीटर मा एक मिनिट मा सड़ा चारती 5 लाख ट्वीट थाई छे अने मा अड़दो अड़द पोस्ट फोटोग्राफ नी होई छे। स्नेपचेट यूजर्स एक मिनिट मा सड़ा 5 लाख फोटोग्राफ नी आपले करे छे। एक वर्ष मा दुनिया भरना लोकोए मड़ी ने 1.2 ट्रिलियन फोटोग्राफ स्पाडी ने सोशल मीडिया मा शेर करे आता। एमा ती 4.7 ट्रिलियन फोटोग्राफ सोशल मीडिया कंपनियोंना सर्वर मा स्टोर थाईला पड़या छे। आ आखडावनों अर्थ जेटलो के लोकोंने पोतानी आसपास्त बनती घटना अन्या लोको साथे शेर करवी गमेशे। शू खादू, शू पीधू, केवी रिते काम कर्यू, केवी दमाल मस्ती करी। ए बत्तो घटना ग्रम, फोटोग्राफ, के वीडियो ना माध्यम थी सोशल मीडिया मा मुकवानू लोकोंने गमेशे। आपणा आ डेटानो लांबा गाडे सोशल मीडिया कम्पनियों केवों अने केटलो दुरूपयों कर्शे, ए वड़ी एक जुदी जर्चानों विशाय शे। परन्तु जो अही मात्र फोटो पोस्टिज वाद करिये, तो संशोधकोना तारणो घणी बाबतो तरफ इशारो करे छे। सोशल मीडिया मा लोकों सारी-सारी बाबतो वधारे रजु करे छे। बीजाने आंजी नाखवा माटे भव्य लाइफस्टाईल बत्तावानी साते-साते सुन्दर तानू प्रदर्शन करवानों क्रेस पन वध्यों छे। सुन्दर देखावानी होड माथी जेम अब्बजो रूपयानी ब्यूटी इंडस्ट्री नो जन्मत हयो। एरिते आ घेलशम माथी जन्मेली एक आड़ पैदाशनू नाम छे ब्यूटी फिल्टर। अपने अरिसामा वधारे सारा देखाईये छे के ब्यूटी फिल्टर थी पाड़ेला फोटोग्राफ मा। जवाब स्पस्ट छे फोटोग्राफ मा। साधा केमेरा थी पाड़ेला फोटा मा नहीं पन ब्यूटी फिल्टर डी मदद थी पाड़ेला फोटोग्राफ मा वधारे सारा देखाईये छे। beauty filter नी असोरणी वाद करता पहला beauty filter नो उदभव अने विकास टूप मा जानी लएये mobile phone स्मार्टफ़न बन्या ते पची सारा मा सारो camera अपवाणी होड जामी हती smartphone मा camera नी विवित करा मतो मुख्य फीचर तरीखे उभरी हती एकने बदले बब्बे camera मलता थाया फ्रन्ट कैमेरानू फीचर उमेरायू पिक्सलनी क्षमता वदी। ए बदु थाई गाया पची युवा वर्गमा चाहना धरावता स्नैपचेट है। पहली वकद 2015 मा ब्यूटी फिल्टर नी सगवड आपी। अत्यार सुधिमा मोबैल मा फीचर्स आवता आता। परन्तु पहली वकद सोश्यल मीडिया प्लाइटफों में आर्टिफिशल इंटेलिजन्स नी मदत्ती फोटो वदु सारो देखाए ते माटे नी सगवड आपी। मोबैल कोई पन कंपनी नी होई, पण ए फोटो स्नेपचेट ना फीचर नी मदत्ती पाड़वा माँ आवे, तो एनू रिजर्ट वदु सारो देखातु आतु। आ फीचर नों खुप सारो फीडबैक मलो। एमा एवी टेकनिक हती के फोटो पाड़ती वक्ते लाइट्स ओची वदारे होई, तो अपने बराबर सेट थाई शक्ती हती। अने फोटो पाड़ना राना फोटोग्राफ्स वदु सुघड लागता आता। स्नेपचेट माँ फीचर आवियू के तरत अज इंस्टाग्राम ना सहस्तापक केविन सिस्ट्रो में 2006 माँ पहली वकत ब्यूटी फिल्टर रजु कर्यू। ए फिल्टर स्नेपचेट करता वदु शक्ती शाली अने प्रभावक अतु। एमा वदारे ओप्शन्स मलता आता। मोपर पिम्पल्स होय अन्य कोई नाना मोटा डाग होय के आखनी आसपर स्काला कुंडाला होय तो ए फिल्टर थेई जाए अन्य फोटो फिल्मी हिरो हिरोईन जेवा देखाए ए आ फीचर नी मुख्या खास्यत अती। इंस्टा स्टोरी मा चोविस कल्लाक माटे जे फोटो शेर थतो अतो ए जो इंस्टा माथी ज पाड़े होय तो एमा जेते व्यक्ती वधारे सुन्दर देखाती आती। आ फीचर आम जुओ तो अनलाइन मेकप नू काम करे छे। जेम एक समय प्रोफेशनल स्टूडियो मा मौडलिंग फोटो बाड़वा मा आवे तो ए फोटोग्राफ सगाई लगन जेवा प्रसोंगों मा पड़ता अपना फोटोग्राफ करता वधारे सारो अने वधारे आकर लागतो एम इंस्टाना ब्यूटी फिल्टर माधी खेंचेली तस्वीर वधारे आकर्शक बनी जती हती। इंस्टाना आ ब्यूटी फिल्टर है स्मार्टफोन फोटोग्राफी मा क्रांती सर्जी दी दी। बे जार सत्तर पची जितला स्मार्टफोन मार्केट मा आवता एमा ती अड़दो अड़द मा ब्यूटी फिल्टर नो अप्शन मलवा लागयो। बे एक वर्ष मा तो मोटा भागना स्मार्टफोन मा ए फीचर उमेर आई गयो। एटलूज नही। अन्य सोश्यल मीडिया प पन आजनी युवा पेडिने गमता नथी। शरू आत्मा जे फीचर क्रांती कारी लागतु अतु एना कारणे आजनी जनरेशननी मानसिकता केटली बदलाई गई छे। ते अंगेना घणा संशोधनो थाया छे। अन्ये एना तारणो चोकावनारा पन छे। सोश्यल मीडिया ए बीजा साथे आपनी सर्खामनी करवानी साथे साथे आपने आपनी जाज साथे सतत सर्खामनी करिये एवी स्थिती सर्जी छे। देखाव आधारित मुल्यांकन आपने त्या सद्यों थी थाय छे। सोश्यल मीडिया एमा बढतामा वधारे की होम्यों छ एक समय फेस वेल्यू एक्टर माटे के कोई प्रोडक्ट माटे महत्वनी आती आजे ए दरेक व्यक्ति माटे महत्वनी बनी गई छे एना थी लोको स्वास्थिय अंगे वदू जागरूत थाया छे पुताना देखाव अंगे वदारे सजाक थाया छे एने लापदाई गणिये तो एनी सामे लोको नवी आभासी दुनिया माँ जीवता थाया एक गैर लापपण त्याने लेवो पडशे ब्रिटिश कॉस्मेटिक कंपनी युवेंसे एक रस्प्रत सर्वेक्षन हाथ धर्यू अतु एना तारणों आखात जनक अने चौकाव नारा छे 2019 सित्तेर लोको ने फेस फिल्टर अंगे सवाल पुझवामा आवे आता आड़त्रिस टकाईस विकार्यू हतु के व्यूटी फिल्टर वगर फोटो पोस्ट करवानू तेबडा माटे अशक्या छे 2019 साइट टकाई कई हतु के सोशल मीडियाना फोटा जोया पछी तेमने तेमनी जातने हवे अरिसामा जोवीज गमती ना थे फिल्टर वगर ना फोटोग्राफ जोया पछी आश्चेरेमा डूबी जवाई छे तेवू 23 स्टका लोकोई कई हतु त्री स्टका इस विकार्यू हतु के फिल्टर नो उप्योग करवा थी तेमना आत्म सन्मान पर नकार आत्मक असर थाई छे अने तेने कोतानी जात प्रत्य दिक्कार नी लागनी थाई छे परन्तु बदलाती दुनियामा वदू सुन्दर और युवान देखावा माटे ये ना छुटके ब्यूटी फिल्टर नो उप्योग करे छे साड़त्री स्टका ने फिल्टर फीचर थी कोई जवांदो नो तो एमने कव्यू अतु कि तेमना वास्तविक चहरा करता फिल्टर थाईलो चहरो बत्तावामा तेमने वधारे आनंद आवे छे एमनी दले लेवी अती कि सोशेल मीडियाना मित्रो माथी नेव टाकाने कि आरे ब्रत्यक्ष मढवानी शक्यता न थी नवी पेडी ना ब्यूटी ना ख्यालो अने धरणो बदलाया चे तेमा फिल्टर नी शू भूमिका चे जर्मनी नी एर्डन उनिवर्सिटी ना मनो विग्णियान विभागे आ विशे पर संचोधन हाथ दर्यू हतो एमा जेब्डी पासे थी प्रत्यूतर मल्यो एमा थी इठ्योते टकाए स्विकार्यू के ब्यूटी फिल्टर नो वधारी उप्योग कर्या पची अवे तेमना मा जेवा छे एवा देखावानो आत्मविश्वास रयो नती ब्यूटी फिल्टर ती फोटा पाड़या पची ओच्छा सुन्दर देखाशे एवा डर्थी ओगंत्रिस टकाए सामाजिक समारोंभो मा जवानो टाड़ी वतो नियोर्क ना विख्यात प्लास्टिक सर्जन डॉक्टर डैनियल ममन कहे छे के सेल्फी फिल्टर एक प्रकारनी ओनलाइन प्लास्टिक सर्जरी छे परन्तु खरू जोता ए आपनी जाच साथे नी एक छेतर पिंडी छे आपने जेवा छिये एवा देखाई शक्ता नथी इटले बिजाने छेतर वा माटे आपने हावा फीचर्सनों उप्योग करिये छे परन्तु साथे साथे आपने पन आपनी जातने छेतर ये छे नवी पेढी अने सौंदर्यना मापदननों विगतवार अभ्यास करनारा अमेरिकन न्यूपोर्ट एकेडेमी ना प्रोफेसर हीधर मुन्रों कहे छे के फेस फिल्टर थी नवी पेढी नों आत्मविश्वास घटी जाए छे एटलूज नहीं, बालक ती युवान, युवान ती प्रोवड, प्रोवड ती व्रुद्ध थवानी जे व्यक्तिमा थती कुद्रती प्रक्रिया कि बदलाती अवस्था हो छे तेनो धरार अस्विकार करवानी एक भयानक मांसिक बिमारीनों जन्मा थैरो हो छे आ युवा पेडी व्रुद्ध थवा नथी मागती अने एमा आवा फीचर्स तेने वधारे छेत्रामनी स्थितीनों अवकाश आपे छे खेर, मोटा भागना निश्णा तो एव आत्मा समच छे के ब्यूटी फिल्टर नो अतिरेक युवा पेडीना आत्मा विश्वास ने डगमग आवे छे ब्यूटी फिल्टर एवी आभासी दुनिया सर्जे छे के जेमा आपने आपनी जातने छेतरिये छे हर्ष मिस्वानिया